हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे। आज हम आपके लिए लाए हैं मटर मशरूम की रेसिपी की इसको हमने कैसे बनाया है। आप सभी लोग हमारी वीडियो को पूरा वॉच करिएगा। वीडियो पसंद आती है तो लाइक, शेयर और कमेंट करके बताएं। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करें। तो इसके लिए हमने लिए हैं दो टमाटर, चार हरी मिर्च, अदरक का टुकड़ा, दो बड़े प्याज, लहसुन, मटर और मशरूम। तो हमने सब अच्छे से कट कर लिया है और अब इसको बनाना शुरू करते हैं। तो हमने गैस को ऑन कर लिया है। गैस पे हमने कढ़ाई रख दी है। कढ़ाई हमारी जब गर्म हो जाएगी तब हम इसमें डालेंगे दो चम्मच के करीब सरसों का तेल। और जब सरसों का तेल हमारा गर्म हो जाएगा तब हम इसमें डालेंगे दो लौंग, चार काली मिर्च और थोड़ा सा दालचीनी का टुकड़ा। जब ये काली मिर्च और लौंग हमारी अच्छे से पकने लगेगी तो हम इसमें डालेंगे कटा हुआ प्याज, लहसुन और अदरक। तो इन सबको भी हम अच्छे से भून लेंगे। गोल्डन ब्राउन होने तक हमको भूनना है। तो देखिए हमने प्याज और लहसुन डाल दिए हैं और हमने थोड़ी सी हरी मिर्ची भी काट के रखी थी, वो भी हम इसमें डाल लेंगे और गोल्डन ब्राउन होने तक इसको हम भूनते रहेंगे। प्याज हमारे पक चुके हैं और अब हम इसमें डालेंगे मसाले। तो मसाले में हमने लिया है दो चम्मच के करीब धनिया पाउडर, एक चम्मच हल्दी पाउडर और आधा चम्मच हम इसमें डालेंगे गरम मसाला और आधा चम्मच हम इसमें कश्मीरी लाल मिर्च भी डाल देंगे। कश्मीरी लाल मिर्च डालने से सब्जी का कलर बहुत अच्छा आता है, तो इसलिए हम थोड़ी सी ही कश्मीरी मिर्च डालेंगे। ये कड़वी बिल्कुल भी नहीं होती है, बस ये डालने से हमारी सब्जी का कलर बहुत अच्छा आता है। तो हमने थोड़ा थोड़ा सा सब कुछ ले लिया है और दो टमाटर हमने पीस लिए हैं, प्यूरी बना ली है। तो टमाटर भी हम इसी में ऐड कर देंगे और इसको भी अच्छे से हम भून लेंगे। मसाला हमारा अच्छे से भुनने के लिए हम इसमें पहले थोड़ा सा नमक भी डाल देंगे ताकि हमारा जो टमाटर है अच्छे से गल जाए और मसाला जल्दी भी भुन जाएगा। मसाले से तेल भी जल्दी निकलने लगेगा, इसलिए हम साथ में ही नमक डाल देंगे और इसको दो तीन मिनट भूनेंगे। मसाला हमारा जल ना जाए, नीचे कढ़ाई में चिपक ना जाए, तो इसके लिए हम लगातार चलाते रहेंगे। और देखिए मसाले से हमारे तेल निकलने लगा है, तो मसाला हमारा पक गया है। अब हम इसमें मटर डाल देंगे। ये मटर हमारी ताज़ी नहीं है फ्रेंड्स, ये हमने तीन दिन पहले इसको छील के फ्रिज में लगा दिया था, तो ये मटर हमारी थोड़ा सा कड़ी है। तो देखिए ये मटर भी हमने डाल दी है, मशरूम हमने जो काट के रखे थे वो भी हमने डाल दिए हैं। अब हम इनको भी भून लेंगे। जब तेल निकलने लगेगा तभी हम इसमें पानी डालेंगे। बहुत ज़्यादा मसाले भी आप मत डालिएगा, नहीं तो ये सब्ज़ी खाने में अच्छी नहीं लगेगी। ये मशरूम की सब्ज़ी है, इसलिए इसमें लाइट मसाला ही अच्छा लगता है।
एक दो मिनट तक हम इस सब्ज़ी को ऐसे ही चलाते रहेंगे। थोड़ा थोड़ा सा तेल जब हमें दिखाई देने लगेगा तभी हम इसमें पानी ऐड कर देंगे। तो पानी आप अपने अनुसार डालिए जितना आपको पसंद है। अगर आप गाढ़ी ग्रेवी बनाना चाहते हैं तो पानी कम डालिए और अगर आपको पतली ग्रेवी पसंद है तो आप पानी ज़्यादा डाल सकती हैं फ्रेंड्स। तो ये हमारे मटर थोड़ा सा टाइट है तो इसलिए हम थोड़ा पानी ज़्यादा डालेंगे, क्योंकि मटर अगर हम पानी कम डालेंगे तो हमारे मटर अच्छे से गलेंगे नहीं। तो हमने थोड़ा ज़्यादा पानी डालकर ढक दिया है और अब हम इसको मीडियम गैस पर यूँ ही पकने देंगे। तीन मिनट के बाद हम इसको फिर से ढक्कन उठाकर चला देंगे और हम दोबारा फिर से ढक्कन लगा देंगे, क्योंकि अभी हमारी सब्ज़ी में पानी ज़्यादा है और अभी हमारी सब्ज़ी पकी भी नहीं है तो हम इसमें फिर से ढक्कन लगा देंगे। और ढक्कन लगाने के बाद दो तीन मिनट के बाद हम इसको फिर से हटाएँगे ढक्कन। तो देखिए सब्ज़ी हमारी थोड़ा गाढ़ी होने लगी है तो इसलिए अब हम इसको ढकेंगे नहीं, क्योंकि हमारी मटर भी पक गई है, मशरूम भी पक गई है और अब हम इसको ढककर नहीं पकाएँगे, खुला ही पकाएँगे। थोड़ी देर के बाद हमारी सब्ज़ी गाढ़ी हो जाएगी। तो आप देख सकते हैं ये हमारी सब्ज़ी गाढ़ी होने लगी है। अब हम गैस को बंद कर देंगे। धनिया पत्ती हम डाल देंगे। तो हमने धनिया को काट लिया है छोटा छोटा और हम धनिया डाल देंगे। धनिया डालने के बाद हम सब्ज़ी को गैस से नीचे उतार लेंगे। तो देखिए हमारी सब्ज़ी में कलर भी अच्छा आ गया है और अब इसको हम नीचे उतारेंगे। सब्ज़ी हमारी बनकर रेडी है फ्रेंड्स। तो ये हमने नीचे उतार लिया है और अब हम इसको प्लेट में निकाल लेंगे। तो ये हमारी सब्ज़ी देखिए थोड़ा गाढ़ी हो गई है और मटर भी पक चुका है, मशरूम भी पक चुका है। तो बहुत अच्छा कलर भी आया है और खाने में भी बहुत टेस्टी है ये फ्रेंड्स। खुशबू बहुत अच्छी आ रही है। तो रेसिपी आपको कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना फ्रेंड्स। चैनल पर नए आए हैं, पहली बार आए तो सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि आप हमारी सभी वीडियो देख सकें। हमारी वीडियो को पूरा वॉच करने के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।